हेलो दोस्तों, यदि आप प्रवर्तक स्पोकन इंग्लिश का फुल कोर्स यूट्यूब चैनल पर देखना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुंच जाएंगे। जहां प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएंगे। इन्हें क्रम से देखें ताकि आपको हर चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। और आप नए हैं तो यहाँ क्लिक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को क्लिक कर ले, ताकि आने वाले नए वीडियो नोटिफिकेशन के साथ आपको मिलते रहें और आप इंग्लिश सीखते रहें।
आइए शुरू करते हैं आज की क्लास आपके अपने नीलेश के साथ। डेली इंग्लिश प्रैक्टिस का ये दसवां लेसन है, जहां हम चीज़ों की तुलना कैसे करते हैं वह सीखेंगे। किस प्रकार से इंग्लिश में चीज़ों की तुलना करने वाले सेंटेंस बनाए जाते हैं, यही आज के हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। सेंटेंसेस ऑफ कंपैरिजन। सबसे पहले हम देखेंगे डिग्री। तो डिग्री को पहले हम समझ समझेंगे। जैसे एक शब्द है हमारा बिग। बिग का अर्थ होता है बड़ा, तो ये क्या है? एड, एडजेक्टिव है या विशेषण है। ये शब्द क्या है, कौन सा है? एडजेक्टिव या विशेषण है। किसी भी चीज़ के बारे में कोई गुण, विशेषता या स्थिति को बताने के लिए जिस शब्द का हम प्रयोग करते हैं वो कहलाता है एडजेक्टिव या विशेषण। जैसे बिग, बिग मतलब बड़ा, जो क्या बता रहा है? बड़ा है। तो इस प्रकार जो हमारे विशेषण होते हैं, जिससे हम किसी भी चीज़ की विशेषता बताते हैं, किसी भी चीज़ के बारे में गुण, अवस्था, स्थिति के बारे में बताते हैं, वह हमारा विशेषण होता है। और इस विशेषण या एडजेक्टिव के विभिन्न रूप होते हैं, उसी को ही हम डिग्री कहते हैं। क्लियर? एडजेक्टिव के जो अलग-अलग रूप होते हैं उसी को ही हम डिग्री कहते हैं। तो जो हमारा बिग है, जिसका अर्थ होता है बड़ा, वो कहलाता है हमारा पॉजिटिव डिग्री। क्लियर? ये कहलाता है पॉजिटिव डिग्री। और यदि हम इस बिग में यदि ई आर लगा दें तो क्या बन जाएगा? बिगर। हम बिग में ई आर लगा के जो शब्द बनेगा बिगर, वो कहलाएगा हमारा कंपैरेटिव डिग्री। क्लियर? अब यदि हम बिग में ई एस टी लगा दें तो बन जाएगा बिगेस्ट, मतलब सबसे बड़ा, तो ये कहलाएगा हमारा सुपरलेटिव डिग्री।
तो एक ही एडजेक्टिव के तीन रूप होते हैं, बिग, बिगर, बिगेस्ट। शायद आपने स्कूल में से पढ़ा होगा और आपको याद होगा। तो ये चीज़ें डिग्री कहलाती है। तो हम ग्रामर के हिसाब से नहीं देखेंगे, हम सिंपली स्पोकन के हिसाब से थोड़ा सा जितना हमें ज़रूरत है बस उतना ही देखेंगे। तो किसी भी एडजेक्टिव में कंपैरेटिव डिग्री बनाने के लिए ई आर लगाते हैं और सुपर सुपरलेटिव डिग्री बनाने के लिए ई एस टी लगाते हैं। इसका थोड़ा सा एक नियम है कि यदि अंतिम व्यंजन, अंतिम अक्षर व्यंजन है और उसके पहले आई स्वर है तो उसको हम डबल बार लिख देते हैं और फिर ई आर या ई एस टी लगाते हैं। तो बिग, बिगर, बिगेस्ट, ये हो गया हमारे एडजेक्टिव की तीन डिग्रियाँ या एडजेक्टिव के तीन रूप। तो क्लियर, डिग्री मतलब होता है एडजेक्टिव के तीन रूप, पॉजिटिव, कंपैरेटिव, सुपरलेटिव। क्लियर। उसी प्रकार से एक चीज़ हम, हम समझे, दूसरा शब्द लेते हैं टॉल। टॉल मीन्स होगा लंबा, तो पॉजिटिव डिग्री हो गई टॉल, इसकी कंपैरेटिव डिग्री ई आर लगा के बन जाएगी तो हो गई टॉलर, तो इसका अर्थ भी होगा लंबा। और सुपरलेटिव डिग्री हो जाएगी ई एस टी लग के टॉलेस्ट, मतलब सबसे लंबा। Clear, tall, taller and tallest. परंतु कुछ डिग्री ऐसी होती है जिसमें ई आर और ई एस टी नहीं लगता है कंपैरेटिव सुपरलेटिव के लिए। जैसे कि पॉजिटिव डिग्री है हमारी ब्यूटीफुल, यह एक एडजेक्टिव है हमारा ब्यूटीफुल, मतलब जिसका अर्थ होता है सुंदर। इसको कंपैरेटिव डिग्री बनाना है तो उसमें हम पहले लगाएंगे मोर। तो कुछ ऐसे एडजेक्टिव होते हैं जिसकी कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री बनाने के लिए उसमें ई आर ई एस टी नहीं लगता है, बल्कि उसके आगे कंपैरेटिव में लगता है मोर। तो ब्यूटीफुल के आगे पहले हम क्या बोलेंगे, मोर ब्यूटीफुल, मतलब अधिक सुंदर। और सुपरलेटिव में लगे, लगेगा मोस्ट, तो हो जाएगा मोस्ट ब्यूटीफुल। क्लियर। कुछ एडजेक्टिव में हम ई आर और ई एस टी लगाते हैं कंपैरेटिव और सुपरलेटिव के लिए, मगर कुछ में हम मोर और मोस्ट का यूज़ करते हैं। तो ये आपको पढ़ने को मिल जाएगा। अब डिग्री का क्या यूज़ है, तो पॉजिटिव डिग्री का सिंपल, जैसे कि गोगी इज टॉल, तो टॉल एडजेक्टिव है और जो कि पॉजिटिव डिग्री है या पॉजिटिव रूप है एडजेक्टिव का। तो इसका अर्थ क्या हो रहा है, टॉल, कि गोगी लंबा है, टॉल मीन्स लंबा। पर यदि हम तुलना करना चाह रहे हैं तो तुलना के लिए हम यूज करेंगे उसकी टॉल की कंपैरेटिव डिग्री, तो गोगी इज टॉलर, और फिर यूज करेंगे देन। तुलना करने के लिए हम टी एच ई देन शब्द का यूज करते हैं, और किससे, हिज ब्रदर, तो Gogi is taller than his brother, Gogi उसके भाई से लंबा है।
क्लियर? अब यदि हम बोलना चाह रहे हैं कि सबसे लंबा है, सबसे लंबा या सबसे अधिक लंबा है, तब हम यूज करेंगे superlative degree. Gogi is tallest in his class, class में वह सबसे लंबा है। तो यहाँ पे तीनों डिग्री का यूज़ किया है हमने। सिंपली कहते हैं लंबा है, कोई विशेषता बताते हैं हम तो पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करते हैं। गोगी इज टॉल मतलब लंबा है। जब हम तुलना करते हैं तो हम यूज़ करेंगे कंपैरेटिव डिग्री। तुलना करने के लिए कौन सी डिग्री यूज़ होगी एडजेक्टिव की? कंपैरेटिव डिग्री। तो टॉल की बजाय हम क्या यूज़ कर रहे हैं? टॉलर। क्लियर? और सबसे ज़्यादा अधिक बोल रहे हैं कि सबसे अधिक है या सबसे अच्छा है, मतलब सबसे अधिक लंबा है, तो टॉलेस्ट मतलब उसकी सुपरलेटिव डिग्री हम यूज़ करेंगे। क्लियर? सिंपल बोलना है लंबा है तो टॉल, तुलना करना है तो टॉलर कंपैरेटिव डिग्री, और सबसे अधिक लंबा है तो हम यूज़ करेंगे सुपरलेटिव डिग्री टॉलेस्ट। क्लियर? और एग्जाम्पल देख लेते हैं। दिस मोबाइल इज गुड, यदि अच्छा है तो this mobile is good, good positive degree हुई, पर तुलना करना है तो this mobile is better than yours. अब गुड की कंपैरेटिव डिग्री ढूंढ रहे हैं गुडर, तो कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिसकी कंपैरेटिव सुपरलेटिव डिग्री अलग अलग होती है, वो ई आर और ई एस टी लगा के नहीं बनती है। क्लियर? तो जैसे ही गुड की कंपैरेटिव डिग्री होती है बेटर। क्लियर? तो गुड की कंपैरेटिव डिग्री होती है बेटर, इसलिए हमने यहाँ पे बेटर का यूज़ किया है। अब तुलना करने के लिए अच्छा है बोल रहे हैं तो गुड, और अच्छा है तो बोल रहे हैं पर यहाँ तुलना हो रही है तब हम यूज़ करेंगे बेटर, और फिर देन, और फिर उसके बाद जिससे भी तुलना कर रहे हैं वो आ जाएगा। This mobile is better than yours, कि यह मोबाइल तुम्हारे मोबाइल से अच्छा है। तो अर्थ तो वही आ रहा है, अच्छा है। अब सबसे अच्छा है बोलना चाह रहे हैं तो हम जो गुड है उसकी सुपरलेटिव डिग्री यूज़ करेंगे, और सुपरलेटिव डिग्री क्या होती है गुड की? बेस्ट। क्लियर? तो this mobile is best in this price range, कि इस कीमत में ये मोबाइल सबसे अच्छा है। क्लियर? तो अर्थ एक ही आ रहा है पर यूज़ अलग अलग है। जैसे अर्थ गुड का होता है अच्छा, बेटर का भी अच्छा, और बेस्ट का भी अच्छा, मतलब कहने का आशय होता है सबसे अच्छा, पर अच्छा तो मीनिंग आ रहा है। क्लियर? तो अच्छा है बोलना है तो गुड, तुलना करना है तो बेटर, कंपैरेटिव डिग्री का यूज़, और सबसे अच्छा है तो गुड की सुपरलेटिव डिग्री बेस्ट का हम यूज़ करेंगे। तो बेस्ट का अर्थ होगा सबसे अच्छा, बेटर मतलब तुलना कर रहे हैं अच्छा है किसी चीज़ से, और अच्छा है सिंपली बोलना है तो हम यूज़ करेंगे सुपरलेटिव और पॉजिटिव डिग्री का गुड। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। और भी हम Examples देखेंगे। रोहित इज़ इंटेलिजेंट, रोहित होशियार है। तो इंटेलिजेंट होगी हमारी पॉजिटिव डिग्री, केवल इतना बोल रहे कि होशियार है, पर तुलना कर रहे हैं। तो तुलना करने के लिए हम कंपेरेटिव डिग्री यूज़ करेंगे इंटेलिजेंट की, तो इसमें ई आर नहीं लगेगा बल्कि लगेगा सामने मोर कंपेरेटिव डिग्री के लिए। तो मोर इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंट की कंपेरेटिव डिग्री मोर इंटेलिजेंट। तो सेंटेंस हुआ Rohit is more intelligent than Ajay. Rohit is more intelligent than Ajay, कि रोहित अजय से ज़्यादा होशियार है। होशियार तो अर्थ आ रहा है पर ज़्यादा है, तुलना हो रही है, कंपेरेटिव डिग्री का यूज़ कर रहे हैं मोर इंटेलिजेंट। अब सबसे ज़्यादा होशियार है तो हम यूज़ करेंगे सुपरलेटिव डिग्री मोस्ट इंटेलिजेंट। तो सेंटेंस होगा Rohit is most intelligent in his class. Rohit class में सबसे होशियार है या सबसे ज़्यादा होशियार है। क्लियर? अच्छा है, होशियार है तो इंटेलिजेंट, तुलना करें किसी से तो मोर इंटेलिजेंट और मोस्ट इंटेलिजेंट सबसे ज़्यादा होशियार है के लिए। क्लियर? तो एक चीज़ हमने सीखी कि किसी भी चीज़ से हम जब तुलना करते हैं तो कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ करते हैं। क्लियर? तो एक तरीका हो गया फर्स्ट वे, या पहला तरीका हो गया तुलना करने वाले सेंटेंस को हम कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ करके बनाते हैं। क्लियर? इसके examples देख लेते हैं। मेरा घर राज के घर से बड़ा है। My house is bigger than house of Raj. My house is bigger than house of Raj, कि मेरा घर राज के घर से बड़ा है। क्लियर? तो बिगर बिग की कंपैरेटिव डिग्री है जिसका अर्थ होता है बड़ा, और कंपैरेटिव डिग्री के बाद हम यूज करते हैं than, T H A N, than. Than का यूज केवल तुलना करने के लिए प्रयोग किया जाता है, और एक होता है टी एच ई एन जिसका अर्थ होता है तब। क्लियर? मैं यूज देन की बात कर रहा हूँ, टी एच ई एन, ये होता है देन जिसका अर्थ होता है तब। परंतु ये जो देन है इसका हम यूज करते हैं तुलना करने के लिए कंपैरेटिव डिग्री के बाद में, या कहीं पर भी तुलना करते हैं जब हम देन का प्रयोग करते हैं। और ये टी एच ई देन का यूज अर्थ होता है तब, जैसे वेन का कब तो देन का तब। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल, रिया अधिक सुंदर है प्रिया से। Riya is more beautiful than Priya. Riya is more beautiful than Priya. Beautiful की कंपैरेटिव डिग्री मोर ब्यूटीफुल।
ट्रेन बस से तेज है, बिल्कुल, train is faster than bus, train is faster than bus. तो तुलना कर रहे हैं तो फास्ट मतलब तेज होता है, तो उसकी कंपेरेटिव डिग्री फास्टर। यदि तेज है बोलना चाह रहे हैं तो ट्रेन इज फास्ट, बस ट्रेन किसी चीज़ से अधिक फास्ट है, तुलना कर रहे हैं तो हम बोलेंगे ट्रेन इज फास्टर, फिर देन और फिर जिससे भी तुलना कर रहे हैं बस तो बस। तुम उससे अधिक शक्तिशाली हो, you are stronger than he is, you are stronger than he is मतलब तुम उससे अधिक शक्तिशाली हो, स्ट्रांग हो। तो स्ट्रांग मतलब शक्तिशाली, ताकतवर, मजबूत, तो स्ट्रॉन्गर हो जाएगी उसकी कंपैरेटिव डिग्री। अब यह पिछले की तुलना में बेहतर है, now it's better than the previous, now it's better than the previous. तो बेटर का अर्थ भी होगा अच्छा, और ये कंपैरेटिव डिग्री है किसकी, गुड की, तो गुड का अर्थ होता है अच्छा, तो बेटर का भी अर्थ होगा अच्छा, और कंपैरेटिव डिग्री है मतलब किसी चीज़ से अच्छा है, हम यहाँ तुलना कर रहे हैं किसी से। अब सेकेंड वे या दूसरा तरीका, दूसरा तरीका है हम सिमिलर टू शब्द का यूज करते हैं, जिसका अर्थ होता है के समान। सिमिलर का अर्थ होता है समान, और सिमिलर टू का हम प्रयोग करते हैं जिसका अर्थ होता है के समान। जैसे एग्जाम्पल से समझते हैं, यह पहले वाले प्रश्न के तरह है। This question is similar to previous question. Clear कि दिस क्वेश्चन मतलब यह प्रश्न सिमिलर टू के समान है, प्रीवियस मतलब पहले वाला, क्वेश्चन मतलब प्रश्न, तो यह प्रश्न पिछले वाले प्रश्न की तरह ही है, के समान है। तो सेंटेंस को हम कई तरीके से बोल सकते हैं, कई तरीके के वर्ड यूज कर सकते हैं, पर मेन चीज़ है कि हम यहाँ पर चीज़ों की तुलना कर रहे हैं। इससे बोल रहे हैं कि ये मेरी शर्ट उसकी शर्ट से अधिक सफ़ेद है, मैं उससे अधिक सुंदर हूँ, मैं उससे अधिक होशियार हूँ, या हम दोनों बराबर हैं। तो ये कंपैरिजन वाले सेंटेंस हो गए, इनको हम कई तरीके से बोल सकते हैं। क्लियर? तो कुछ तरीके मैंने यहाँ पे आपके साथ शेयर किए। इसका रंग संतरे की तरह है। Its colour is similar to orange. Its colour, इसका कलर, इज है, सिमिलर टू के समान या की तरह, किसके, ऑरेंज मतलब संतरे की तरह। इसका स्वाद नींबू के समान है। Its taste, uh, its taste is similar to lemon. दोनों समान हैं, दोनों एक जैसे हैं। Both are similar.
अब दूसरा तरीका, सिमिलरली। सिमिलरली का हम यूज़ करते हैं जिसका अर्थ होता है उसी प्रकार। तो सिमिलर टू या सिमिलरली, सिमिलरली मतलब उसी प्रकार से, जैसे कि मराठी महाराष्ट्र की क्षेत्रीय भाषा है, उसी प्रकार पंजाबी भी पंजाब की क्षेत्रीय भाषा है या लोकल लैंग्वेज है। तो Marathi is local language in Maharashtra, similarly उसी प्रकार से Punjabi is the local language in Punjab. Clear? उसी प्रकार से मैंने वही किया था जैसा कि आपने मुझे बताया था। I did similarly as you told me. Similarly वैसे ही जैसे। तीसरा वे लाइक अ। लाइक अ या लाइक, तो लाइक का अर्थ होता है के समान, की तरह या जैसे। तो लाइक का काफ़ी हम सेंटेंस देखने को मिलते हैं आपको, जैसे वह एक मालिक की तरह आदेश दे रहा था। He was ordering like a boss. He was ordering like a boss. वो बॉस की तरह आदेश दे रहा था। तो की तरह या के जैसा है तो हम लाइक का भी यूज़ करते हैं और किया जाता है। वे कुत्ते और बिल्ली की तरह लड़ रहे हैं। They are fighting like a cat and dog. They are fighting like a cat and dog. तो लाइक का अर्थ क्या हो रहा है? की तरह या के समान। आप अपने पिता की तरह दिखते हैं। You look like your father. तो देखा हम कैसे यहाँ पर लाइक का यूज करके तुलना कर रहे हैं। चौथा तरीका होगा रादर देन। रादर देन का यूज अर्थ होता है के बजाय। रादर देन का अर्थ होता है के बजाय। जैसे कि मुझे चाय के बजाय कॉफ़ी पसंद है। I like coffee rather than tea. या ऐसा भी सिंपली हम कह सकते हैं कि मुझे चाय से अच्छी कॉफ़ी लगती है। के बजाय हम बोलचाल में शायद आप यूज नहीं भी करते हो, पर कहने का ये अर्थ हो रहा है कि हम जो दो चीज़ों की यहाँ पे तुलना कर रहे हैं कि मुझे इस चीज़ से ज़्यादा अच्छी ये चीज़ लगती है। क्लियर? यदि हिंदी के हिसाब से देखें तो अर्थ होगा की बजाय या के बल्कि, कि मुझे चाय की बजाय कॉफ़ी पसंद है।
मैं अपने भाई के बजाय, वह अपने भाई के बजाय अच्छा दिखता है, मतलब भाई से ज़्यादा अच्छा दिखता है। He looks smart rather than his brother, मतलब उसके भाई की तुलना में वह अच्छा दिखता है। रवि धारावाहिकों की बजाय फिल्म देखता है। Ravi watches the movie rather than serials. Clear, clear कि रवि मूवी देखता है सीरियल्स के बजाय। सही भी है, सीरियल्स की कहानी सालों साल चलती रहती है, ख़त्म ही नहीं होती है, और मूवी की स्टोरी तीन घंटे में ख़त्म हो जाती है। ओके, सो नेक्स्ट एग्जांपल, वह बस के बजाय बाइक से जाता है, मतलब he goes by bike rather than bus. Now पांचवा तरीका, इन द कंपैरिजन ऑफ। वैसे तो कंपैरिजन का अर्थ ही होता है तुलना, पर इस प्रकार के शब्द भी हम कंपैरिजन शब्द का ही यूज़ कर सकते हैं तुलना करने के लिए, जब हम बोल रहे हैं कि इसकी तुलना करते हैं जब, जैसे in the comparison of, in the comparison of या की तुलना में, इस प्रकार के जब हम शब्द बोलते हैं, जैसे कि एल्यूमिनियम की तुलना में लोहा अधिक भारी है। In the comparison of aluminium iron is heavy. Clear? तो की तुलना में जिस प्रकार के हम शब्द बोलते हैं तब वो वहाँ पर इन कंपैरिजन ऑफ शब्द का यूज करते हैं और चीज़ों की तुलना करते हैं। आईफोन की तुलना में सैमसंग का मोबाइल सस्ता है। In the comparison of iPhone Samsung's mobile is cheap. मेरी इंग्लिश की तुलना में आपकी इंग्लिश अच्छी है। In the comparison of my English your English is good. Now six way, छठवां तरीका, जहाँ पर हम एडजेक्टिव का यूज़ करते हैं और उसके पहले एज और बाद में भी एज लगाते हैं, जिसका अर्थ होता है एज से जैसे कि या उतना जितना कि, मतलब उसकी तरह ही बिल्कुल। तो इसका यूज़ हम करते हैं कोई चीज़ बिल्कुल उसी की जैसी है या उसके जैसी है तब हम यूज़ करते हैं। जैसे कि अजय उतना ही लंबा है जितना कि मैं। Ajay is as tall as me.
तो एज फिर टॉल एज, तो एडजेक्टिव है टॉल, उसके पहले और बाद में एज। तो इसका अर्थ होगा कि जितना लंबा अजय है उतना ही लंबा मैं हूँ, या मतलब कोई चीज़ बराबर है या एक समान है, तब हम इस प्रकार एडजेक्टिव एज, एडजेक्टिव एज का यूज़ करते हैं। क्लियर? तो समझने के हिसाब से उतना ही लंबा जितना कि मैं हूँ, या फिर हम सीधे से कह सकते हैं कि अजय मेरे जितना लंबा है, या जितना मैं हूँ उतना ही अजय है। यह कोयले की तरह काला है। Its colour is as black as coal. Its colour is as black as coal, या फिर हिंदी में हम ऐसा भी कह सकते हैं कि कोयले जैसा काला है। जब हम बोलते हैं किसी चीज़ से तुलना करते हैं कि इसके जैसा काला है, ये संतरे जैसा लाल है, सॉरी सं, ये खून जैसा लाल है, ये कोक जैसा कलर है इसका, तब हम एज एडजेक्टिव एज रूप का यूज़ करते हैं। वह शेर की तरह बहादुर है। He is as brave as tiger. Clear कि he is as brave as tiger मतलब जितना शेर बहादुर होता है उतना ही वह बहादुर है। वह मेरी तरह बहादुर है। He is as brave as me, ऐसा भी हम कह सकते हैं। उसकी कार उतनी ही तेज नहीं है जितनी कि मेरी कार। उसकी कार उतनी तेज नहीं चल रही है जितनी कि मेरी कार चल रही है। तो ये नेगेटिव सेंटेंस है, यूज़ वही होगा। तो नेगेटिव है तो सेंटेंस में नॉट लगेगा टेंस के हिसाब से। His car is not as fast as my car. His car, उसकी कार, इज नॉट नहीं है, एज फास्ट एज उतनी तेज जितनी की माई कार मेरी कार। क्लियर? कुछ और examples कंपेरिजन, कंपैरिजन के तुलना वाले हम देखेंगे और समझेंगे। इसका वजन 10 किलो से कम है। Its weight is less than 10 K G. तो किसी चीज़ से कम है की बात करते हैं तो हम लेस शब्द का यूज़ करते हैं और फिर उसके बाद देन लगाते हैं। तो लेस देन मतलब किसी चीज़ से कम, तो किससे कम? 10 के जी, 10 की जो <laughs> 10 किलो से। उसकी सैलरी 30,000 से अधिक है। His salary is greater than 30,000। Greater means होता है अधिक।
मेरा घर यहाँ से पाँच किलोमीटर से अधिक है, मतलब अधिक दूरी पर है। My home is more than five kilometre from here. My home मेरा घर, is more than, more than मतलब अधिक, मोर देन का अर्थ क्या होगा? अधिक, और देन है इसलिए तुलना कर रहे हैं, मोर मतलब होता है अधिक, देन तुलना के हिसाब से। फाइव किलोमीटर, पाँच किलोमीटर, फ्रॉम हियर मतलब यहाँ से। दोनों अलग अलग हैं, बोथ आर डिफरेंट। दोनों के लिए बोथ और अलग अलग के लिए हम यूज करते हैं डिफरेंट। तो हिंदी में हम भले अलग अलग ही बोलते हैं, पर डिफरेंट का अर्थ होता है अलग। हिंदी में हम भले दो बार लिखे अलग अलग, पर इंग्लिश में हम एक ही बार डिफरेंट लिखेंगे। ये बराबर नहीं है, these are not equal, these are not equal. तो इक्वल शब्द का अर्थ होता है बराबर, तो कोई चीज़ बराबर है तो बोलेंगे दीज आर इक्वल या इट इज़ इक्वल, बराबर नहीं है तो इट इज़ नॉट इक्वल। इक्वल का अर्थ होता है बराबर, तो बराबर बोलना चाहते हैं तो इक्वल शब्द का हम यूज़ करते हैं। दोनों की कीमतें सेम हैं, सॉरी दोनों की कीमतें समान हैं। Price of both is same. तो जो सेम का अर्थ होता है वो होता है समान, सेम टू सेम, जैसा हम यूज़ करते हैं बोलचाल में, मतलब बिल्कुल एक जैसा या समान। तो समान के अर्थों में हम सेम का यूज़ करते हैं। प्राइस ऑफ बोथ, दोनों की कीमतें समान है, ये सेम। यह ठंडा है, इट्स कूलर। तो ये कूलर नहीं है, ये किसी मतलब पहले से अब थोड़ा ठंडा हो गया है। तो यहाँ पे अदर वर्ड्स नहीं है, पर कंपेरेटिव डिग्री है कूल मतलब ठंडा, तो उसकी कंपेरेटिव डिग्री है कूलर। तो जिसका कहने का आशय है आपको समझना है कि हम पहले की स्थिति से इसकी तुलना कर रहे हैं कि अब ये पहले से थोड़ा ठंडा है, इट्स कूलर, या उतना ठंडा नहीं है। यह गर्म है, इट्स हॉटर, इट्स हॉटर मतलब अभी भी यहाँ पे तुलना कर रहे हैं पहले की या किसी अन्य चीज़ से, कि किसी चीज़ से या टेम्परेचर से या अधिक गर्म है। जैसा हम इसको बोल सकते हैं कि हंड्रेड डिग्री से ज़्यादा गर्म है, it's hotter than hundred degree. यह उतना तेज नहीं है जितनी कि मैंने सोचा था, it's not faster as I expected. It's यह मतलब it is not faster, fast की कंपेरेटिव डिग्री फास्टर मतलब तेज, तो यह उतना तेज नहीं है एज जैसा कि आई एक्सपेक्टेड मतलब मैंने सोचा था, अनुमान लगाया था।
यह गेंद से भी छोटा है। It is smaller than ball. It is smaller than ball. तो क्लियर है। इट इज़ यह, स्मॉलर, स्मॉल मतलब छोटा, तो इसकी कंपेरेटिव डिग्री स्मॉलर, तो छोटा है। देन बॉल, तो देन तुलना कर रहे हैं इसलिए देन फिर दूसरी चीज़ जिससे हम तुलना कर रहे हैं देन के बाद। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट्स करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को क्लिक कर लें ताकि आने वाले नए वीडियो आपको नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहे और आप इंग्लिश सीखते रहें। Thank you.